जिससे जन्म का रिष्टा हो वो पहचाने बिना भी जाना सा लगता है पुरू भी अनुसूया के साथ ऐसा ही जुडाव महसूस कर रहा था इस बात से अंजान कि पौरव राष्ट्र ही उसकी वास्तविक दुनिया है पुरू अनुसूया को वहां से दूर दस्यू लोक ला रहा था और वहां सिकंदर भी मैसेडोनिया से दूर जा रहा था अपनी खुद की दुनिया बनाने के लिए ये बाईयोर अथेनियंस हैं और दाहिनी और थेबल्स जितने बेदर्द उतने ही खुंखार आमने सानने की लड़ाई में इनसे जीतना मुश्किल है मेरे ख्याल में हमें दोनों तरफ से वार करना चाहिए मैं ये जानना चाहता हूँ कि मैसेडोनिया का आने वाला कल इस जंग के बारे में क्या राय रहता है मैं शाह की बाद से इत्पाक रखता हूँ हमें दो जगा से हमला करना होगा उन्हें दो मोर्चों में लड़ना होगा और उसका फाइदा हमें मिलेगा मुझे यकीन है कि शाह के इस फैसले के पीछे वज़ा दुरुस्त होगी मगर शाह ने कहा कि हमारी जंग सिपाईयों से नहीं बलकि बेदर्द लड़ाकों से है जंग का एक उसूल है दुश्मन हार तब मानता है जब उसे अपने कमजोर होने का एसास हो जाए शाह ने कहा कि इनसे आमने सामने की लड़ाई मुश्किल होगी और मेरी सोच कहती है कि हमें सबसे पहले सबसे बड़ी मुश्किल को खतम करना चाहिए इसलिए हम हमला उनकी फॉच पे नहीं उनकी सोच पे करेंगे कि ये कभी हारे नहीं दाएं या बाएं से हमला करना उनके जोश को और बड़ा देगा और उन्हें ये पैगाम देगा कि हम उनसे डर गए हैं इसलिए हम हमला यहां ठीक बीच से अगर हमने हमला किया तो हम उनके सामने एक बड़ी फॉच लेकर खड़े होंगे हमारी तादाद देखकर वो बॉखला जाएंगे और हमारी हिम्मत से उनका खुद पर से अत्वार कमजोर हो जाएगा और उनकी सोच के बिखरते ही वो बिखर जाएंगे और उसके बाद उन्हें हराना मुश्किल नहीं होगा तुम कहना क्या चाहते हो ये शाह की सोच गलत है तुमसे ज़्यादा लड़ाया लड़ी है इन्होंने और जीती भी हैं बेशक लड़ी है और जीती भी हैं और इसी लिए शायद शाह हमसे राय मांग रहे हैं एक शाह अपने मश्वर्दी से राय लेता है पैसला नहीं और शाह राय तब मांगते हैं जब उन्हें किसी किस्म की शुबा हो एक बात तो तुमने साबित कर दी अलेक्जेंडर थेशिन शाहा पर तुम्हारी फटह कोई इत्तफाक न था जैसा कि अलेक्जेंडर ने कहा कल हम पूरी ताकत से यहां दुष्मनों के बीचों बीच हमला करेंगे और तुम दोनों मेरे दो बाजू मेरे साथ रहोगे कल हम अपने दुष्मनों को बताएंगे कि सबसे ज्यादा अगर कोई ताकतवर है तो वो है मसेडोनिया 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 झाल झाल झाल